Ghaziabad के कार्यकर्ताओं का नमस्कार।
नमस्कार। माननीय प्रधानमंत्री जी नमस्कार। मैं अभिनव जैन Ghaziabad से, साहिबाबाद से, जो कि देश की सबसे बड़ी संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूएंसी है। आ, मैं अपनी तरफ से, अपने महानगर अध्यक्ष की तरफ से और विधायकों की तरफ से आपको प्रणाम करता हूं। प्रधानमंत्री जी, आज तेरह सितंबर है। आपको याद होगा कि आज ही के दिन भाजपा ने आपके नेतृत्व में आगे बढ़ने के लिए पहला कदम बढ़ाया था। भाजपा के कार्यकर्ता होने के नाते हमें इस पे गर्व है। भाजपा ने जमीन से उठे हुए कार्यकर्ता को इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी, जिससे देश को लाभ भी हो रहा है। कार्यकर्ता की शक्ति को आप देश और दल के लिए कितना अहम मानते हैं?
जी, सबसे पहले तो आपने ही मुझे आश्चर्य में डाल दिया कि आज 13 सितंबर को ही भारतीय जनता पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड ने नेतृत्व की जिम्मेवारी मेरे सर पर रखी थी और एक कार्यकर्ता के नाते जब भी जो जिम्मेवारी मिले इसको पूरा करना हम सभी कार्यकर्ताओं का दायित्व है। मैं भी एक कार्यकर्ता हूं और ये जिम्मेदारी मुझे नहीं दी गई थी, लेकिन मैं समझता हूं मैं तो निमित्त था। ये जिम्मेदारी कोटि कोटि कार्यकर्ताओं को दी गई थी। मेरा काम तो बस वो एक धागे का था, धागे का, जो आप जैसे करोड़ों मोतियों को पिरोनों में योगदान कर सके और उस भव्य माला को मां भारती पर अलंकृत करे। इसलिए मेरा काम तो सिर्फ धागे का था। ये जो चमकती हुई मां भारत माता का चेहरा नजर आ रहा है वो आप जैसे मोतियों के कारण है, वो धागे के कारण नहीं है। और इसलिए ये सिर्फ भाजपा ही हो, भाजपा में ही हो सकता है कि जमीन से जुड़ा कार्यकर्ता देश की सेवा हर स्तर पर कर सकता है। भाजपा में नाम से नहीं, काम से नेतृत्व तय होता है। बूथ स्तर के कार्यकर्ता को संगठन के शीर्ष पर नेतृत्व की जिम्मेदारी सौंपने का काम सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है।